नमस्कार। भारतीय संस्कृति, हिंदू सनातन धर्म, यह त्योहारों के लिए जाना जाता है। भारत में अनेक प्रकार के त्यौहार बड़े ही हर्ष और उल्लास से मनाए जाते हैं और पास में ही जो आने वाला त्यौहार वह है रक्षाबंधन। तो आइए जानते हैं रक्षाबंधन के विषय में कब और इसे कैसे मनाएं। तो रक्षाबंधन तो दो प्रकार से मनाया जाता है, एक तो श्रावणी उपाकर्म के द्वारा और दूसरा है बहनें अपने भाइयों के हाथ में राखी बांध करके इसे मनाती हैं। श्रावणी उपाकर्म के बारे में जानते हैं तो श्रावणी उपाकर्म जो संस्कृत के विद्यार्थी हैं, संस्कृति से जुड़े हुए जो लोग हैं, जो प्राचीन परंपरा को मान रहे हैं, वह इसे नदी के किनारे रह करके दसविध स्नान करते हैं, नया ब्रह्मसूत्र अर्थात जनेऊ पहनते हैं, सूत्र बांधते हैं और ऋषि पूजन करते हैं। श्रावणी उपाकर्म हमारे त्योहारों में एक विशेष महत्व रखता है। तो जानते हैं राखी अच्छा अर्थात रक्षाबंधन कब और कैसे मनाएं। तो रक्षाबंधन का त्योहार 30 अगस्त के दिन रात्रि को नौ बज के दो मिनट भद्रा के पश्चात रात्रिकालीन ही मनाया जाए। बहनें इस बात का विशेष रूप से ध्यान दें कि अपने भाई के दाहिनी कलाई में अर्थात दाहिने हाथ में ही राखी बांधें। उसका कारण है कि हस्तरेखा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार दाहिना हाथ जन्मांग माना गया है, इसलिए दाहिने हाथ में भाइयों की राखी बांधनी चाहिए और अपनी भाभियों के बाएं हाथ में राखी बांधें। कारण कि अहनिक का एक सूत्र है कि पत्नी वाम करे सूत्रम बद्ध्वा सौख्य धनागमम बहुसंपत्तिमारोग्यम रक्षार्थे कंकणम शुभम, अर्थात रक्षा और धन संपत्ति के वृद्धि के हेतु पत्नी के बाएं हाथ में अर्थात जिसका विवाह हो गया है उसके बाएं हाथ में, जब विवाह हो गया होगा तभी वह पत्नी कहलाती है, इसलिए पत्नी वाम करे सूत्रम, पत्नी के बाएं हाथ में सूत्र बांधें। इस प्रकार इस बात का विशेष रूप से ध्यान दें। और जब यह राखी पुरानी हो जाती है, खंडित हो जाती है, टूटने लगती है, तो इसे किस प्रकार से रखें, कहाँ इसका विसर्जन करें, तो इस विषय में जानें। तो पहले तो जब यह राखी पुरानी हो जाए अथवा अपने से टूट जाए या खंडित हो जाए तो इसे जल प्रवाहित करने का बताया गया है। जल प्रवाहित अर्थात आप किसी नदी के पास नहीं रहते, नहर के पास नहीं रहते, तो इसे किसी पुराने वृक्ष की जड़ में डालें।